Hello friends, Ping IT में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से विंडोज़ के परफॉर्मेंस को इंक्रीज़ कर सकते हैं, कैसे आप इसे लैग फ्री बना सकते हैं। ओके, तो सबसे पहले आपको प्रेस करना है विंडोज़ प्लस आर और अब यहाँ पे आपको टाइप करना है टेम्प। तो दोस्तों, ये टेम्प्रेरी फाइल्स का लोकेशन होता है जहाँ पे बहुत सारे आपके टेम्प्रेरी फाइल्स होते हैं। ओके, बाय द टाइम ये आपके सिस्टम में ये फाइल्स आ जाते हैं, क्रिएट हो जाते हैं, तो आपको ये सभी टेम्प्रेरी फाइल्स को दोस्तों डिलीट कर देना है। ओके, तो विन कंट्रोल ए प्रेस कर लीजिए, then directly click on delete, तो ये सभी टेम्प्रेरी फाइल्स डिलीट हो जाएंगे। ओके, अब step number two, again press Windows plus R. अब यहाँ पे आपको टाइप करना है परसेंट टेम्प परसेंट। ठीक है, अब ओके पे क्लिक कीजिए। इस लोकेशन पे भी दोस्तों आपको जो भी टेम्पररी फाइल्स दिख रही है वो सभी फाइल्स को आपको डिलीट कर देना है। ठीक है, अब step number three, again press Windows plus R. अब यहाँ पे आपको टाइप करना है प्रीफेच। ठीक है, अब यहाँ पे भी दोस्तों आपको इस लोकेशन पे जो फाइल्स दिख रहे हैं ये सभी फाइल्स को आपको डिलीट कर देना है। तो दोस्तों ये तीन कमांड जो बहुत ही मोस्ट फ्रीक्वेंट यूज़ होता है। ओके, तो आपको इसी सीक्वेंस में इस कमांड को रन करना है, इस लोकेशन के सभी फाइल्स को आपको डिलीट कर देना है। ओके, अब हम चलते हैं स्टेप नंबर थ्री, जहाँ पे हम ऑटो स्टार्टअप एप्लीकेशन को डिसेबल करेंगे। तो अब आपको जाना है टास्क मैनेजर में। ओके, अब यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिखेगा स्टार्टअप का, उस पे चले जाइए। यहाँ पे आपको सभी एप्लीकेशन को डिसेबल कर देना है ताकि जब आपका सिस्टम ऑन हो तो उस समय ये एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली स्टार्टअप ना हो, जिससे आपके सिस्टम का जो परफॉर्मेंस है, जो बूट टाइम है, वो काफ़ी अच्छा हो जाएगा, यानी आपका सिस्टम बहुत जल्दी बूट अप हो जाएगा। ओके, अब इसके बाद के स्टेप में दोस्तों हम विंडोज़ के वर्जन चेक करेंगे अगर वहाँ पे कोई पेंडिंग अपडेट है या नहीं। अगर कोई भी पेंडिंग अपडेट दिखता है तो आपको उसे डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है और मेक श्योर करना है कि आपका विंडोज़ अप टू डेट हो। ओके, अब इसके बाद वाले स्टेप में दोस्तों हम विंडोज़ ड्राइव, जो बेसिकली सी ड्राइव होता है, इस पर हम डिस्क क्लीनअप यूटिलिटी अप्लाई करेंगे। ठीक है, तो राइट क्लिक कर लीजिए विंडोज़ ड्राइव पे, then go to properties.
ठीक है, तो कंप्रेस कर लेते हैं पहले हम डिस्क स्पेस को। Click on apply, apply changes to drive C only, इसे सेलेक्ट कर लीजिए, then click on okay. ठीक है, अब अप्लाई पे क्लिक कर देते हैं हम। अब डिस्क क्लीनअप यूटिलिटी दोस्तों हम रन करेंगे। तो बेसिकली डिस्क क्लीनअप यूटिलिटी में दोस्तों आपके सिस्टम में जो भी अननेसेसरी फाइल्स होते हैं वो फाइल्स को आपके सिस्टम से डिलीट कर दिया जाएगा। ओके, तो यहाँ पे आपको देख पा रहे हैं दोस्तों 98.6 MB disk space free हो सकता है। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखा रहा है कि कौन से फाइल्स आप डिलीट करना चाहते हैं। तो मेक श्योर कि आप जो फाइल डिलीट करना चाहते हो उसे चेकअप करके डिलीट कर लीजिए। इनकेस यहाँ पे आपको कोई फाइल सिलेक्शन में प्रॉब्लम आ रहा है तो आप कमेंट कीजिए, तो दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि वो फाइल्स आपको डिलीट करना चाहिए या नहीं। ओके, और यहाँ पे एक ऑप्शन और दिख रहा है क्लीन अप सिस्टम फाइल्स का। तो बेसिकली सिस्टम फाइल्स जो सिस्टम के फाइल होते हैं तो वो फाइल्स को भी आप डिलीट कर सकते हैं, जिससे आपकी सिस्टम का और स्पेस फ्री अप हो जाएगा। तो यहाँ पर भी दोस्तों आपको अप्रोप्रिएट ऑप्शन चेकअप करके यहाँ से भी फाइल्स को आप डिलीट कर दीजिए। ठीक है, रिसाइकल बिन को भी हम क्लीन अप कर दे रहे हैं यहाँ से। Then click on OK, then delete files. Okay, तो ये डिस्क क्लीन अप यूटिलिटी रन हो रहा है और आपके सिस्टम को ये क्लीन कर रहा है नेसेसरी फाइल से। ठीक है, तो दोस्तों इसके अलावा अगर आपके सिस्टम में अगर एंटीवायरस नहीं है तो आप अच्छा सा कोई एंटीवायरस इंस्टॉल कर लीजिए और आपके सिस्टम को टाइम टू टाइम स्कैन करते रहिए। ओके, तो मुझे उम्मीद है दोस्तों कि ये सभी स्टेप करने के बाद आपका सिस्टम लैग फ्री हो जाएगा, performance इंक्रीज़ हो जाएगा। और मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो देखने के लिए thank you so.